तेरे आंसुओं पे किसी को तरस नहीं आएगा। हे औरत, चल उठ और उठ के वो कर कि तुझे कभी किसी की ज़रूरत ना हो, क्योंकि इतिहास गवाह है, वही औरत याद की जाती है जिसने उठ के खुद के लिए कुछ किया है, बिना किसी आदमी के दम के। मत दिखा अपने आँसू किसी को, क्योंकि तुझे रोने के लिए कंधा और चलने के लिए किसी का साथ नहीं चाहिए। ये कलयुग की दुनिया है, यहाँ कोई अपना नहीं मिलेगा तुझे तेरे सिवा। इस बात का ख्याल रख और उठ और चल और अपनी ज़िंदगी को सींच, उसमें ऐसी फ़सल पैदा कर। कहते हैं लोग कि तेरी बातों में सूनापन और खालीपन नज़र आता है, तो मैंने भी कह दिया, हाँ, कुछ जगह मैंने अपनी ज़िंदगी में खाली रखी हैं, उस कुएँ की तरह जिसमें कभी पानी नहीं होता, और वो आखिरी दम तक खाली रहेंगी, वो कभी नहीं भरेंगी। हाँ, मेरे लफ्ज़ों से, मेरी फीलिंग से भी वही एहसास होता है कुछ लोगों को, पर वो सच है, क्योंकि वो खाली जगह इसलिए है क्योंकि लायक नहीं कोई उस जगह में रहने के। मुझे यही एहसास हुआ है। और बहुत ज़्यादा औरतपन है मुझमें, औरत ही होना तो इमोशन बचपन से डाल दिया, समाज ने संस्कार दे दिए और उन्हीं के बीच में जीती रह गई। पर नहीं औरत, तो उठ और उठ के सिंचाई कर अपनी उस खेती को जो तू दूसरों के लिए करती रही, पेट भरती रही और खुद भूखी रहती रही, उस बंजर ज़मीन की तरह जिसमें कभी बरसात नहीं होती ना कुछ होता है। तूने भी अपनी ज़िंदगी वही बना ली, सिर्फ दूसरों के लिए ही सोचती रही। कभी तूने ये सोचा कि क्या कोई तेरे लिए भी सोच रहा है? पगली, आज भी वक्त है, अपने लिए सोचना शुरू कर, क्योंकि तेरे लिए कोई नहीं सोचेगा। तुझे खुद के लिए सोचना है औरों के साथ साथ। हे औरत, चल उठ और सिंचाई कर, अपनी फसलों को तैयार कर, अब दूसरों के लिए नहीं, खुद के लिए, क्योंकि तुझे अब किसी सहारे की जरूरत नहीं। अब वो वक्त नहीं कि तुझे किसी के कंधे की जरूरत पड़े रोने के लिए।
अब वो वक्त भी नहीं रहा कि कोई सहारा बन सके, क्योंकि बेसहारों की ये दुनिया है। यहाँ कभी किसी से कोई उम्मीद मत रखना। यहाँ पे कभी अपनी तकलीफ किसी से मत बांटना। टूटी हो तो सह लेना, पर अगर टूट गई हो किसी से कह दिया तो लूट लेंगे लोग। दरवाजा बंद रखना अपने दिल का, क्योंकि यहाँ पे रात में नहीं दिन में ठग बहुत घुस जाते हैं और लूट के चले जाते हैं। हे औरत, तुझे परमात्मा ने वो हिम्मत, वो शक्ति दी है कि तू किसी इंसान को जन्म दे सकती है, तो फिर तू खुद की रक्षा क्यों नहीं कर सकती? खुद का पालन क्यों नहीं कर सकती? सब कुछ तो हो सकता है, सब कुछ है ना।